दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ऐसी रेसिपी जिसको बनाना बहुत ही मुश्किल काम लगता है, लेकिन ये आप इसको घर पे आसानी से बना सकते हैं। सोन पपड़ी की जो रेसिपी लेके आया हूँ, इसे सोन रोल भी कहा जाता है। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि कैसे आप इसको घर पे भी तैयार कर सकते हो। देखिए, कारखानों में इनमें जो तैयार होते हैं वो मशीनों से तैयार होते हैं, तो घर पे थोड़ी अलग सी थिकनेस थोड़ी आ सकती है, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में लेंगे एक कटोरी मैदा। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी मैदा लिया है। अभी इसमें घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है आपको, ओनली मैदा को सेकना है। और इसमें दो चम्मच हमने बेसन लिया है। बेसन आप, मैंने मोटा वाला बेसन यूज किया है, आप कोई सा बेसन यूज कर सकते हो। तो इसके बाद में इनको अच्छी तरह से पका लेंगे। दो से तीन मिनट इसका कच्चापन ख़त्म होने के बाद में इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच घी के। घी आपको बाद में डालना है और अभी इसको पाँच से सात मिनट हम लगातार लो मीडियम आंच पर पका लेंगे। इसको अच्छी तरह से पका लेना है क्योंकि इसमें जो कच्चापन है ना वो इसको ख़त्म कर देना है। मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से इसको पका लिया है। अब इसके बाद में हम करेंगे चाशनी तैयार। तो चाशनी तैयार करने के लिए हमें जितना हमने मैदा और बेसन लिया उतनी हमें चीनी लेना है और आधा कप इसमें पानी डाल देना है। हमारा बेसन इस तरह से तैयार हो चुका है। पाँच से सात मिनट हमने बेसन को अच्छी तरह से भून लिया है। आप भी पाँच से सात मिनट अच्छी तरह से भून के एक अलग बर्तन में निकाल लेना है इसको ठंडा होने के लिए। तो मैंने यहाँ अलग बर्तन में निकाल लिया है। इसके बाद में जो चाशनी की प्रोसेस होती है ना, तो सबसे पहले लीजिए एक छोटी वाली कढ़ाई या कोई कोई सा भी आप बर्तन ले सकते हो। उसमें जितनी आपने मैदा और बेसन लिया है उतनी आपको चीनी डालना है और उसके बाद में आधा कप पानी डाल देना है। आधा कप पानी डालने के बाद इसको लो मीडियम आंच पर लगातार चलाते रहना है। ध्यान रखें कि इसमें कड़ची वगैरह कुछ नहीं चलाना है, आपको केवल जो हमने कढ़ाई ली है उसको उठाना है और हिला के रख देना है। इसको कढ़ाई कढ़ाई को रख देना है। इसमें कड़ची वगैरह आपको चलाओगे तो हमारी चाशनी अच्छी तरह से बनकर तैयार नहीं होगी। तो दो से पाँच मिनट पकाने के बाद में इसको देखिए इस तरह से ही हिला दीजिए और कड़ची वगैरह कुछ नहीं डालना है। और इसको एक एक से दो मिनट बाद में कड़ची से आप अच्छी तरह से हिला दीजिए बस एक बार में। फ्लेवर के लिए डाल दिया मैंने इलायची, चार से पाँच इलायची का यूज किया है। अब पाँच से सात मिनट पकने के बाद में हमारी जो चाशनी कुछ इस तरह से पककर तैयार हो चुकी है। अब इसको चाशनी को चेक करेंगे कि हमारी परफेक्ट चाशनी बनकर तैयार हुई है या नहीं। तो इसमें पानी लेंगे कटोरी में और पानी में दो चार बूंदे डाल के देंगे, देखेंगे कि ये एक टॉफ़ी की जगह जैसे जेली होते हैं ना उसकी तरह हो जाएगी और ये कट कट की आवाज़ आने लगेगी। इसमें मैंने आधा नींबू का रस भी डाला है, वो आपको मैं दिखाना भूल गया। अब इसको एक बर्तन लीजिए, थाली या कुछ भी ले सकते हो, उसमें थोड़ा सा घी लगाइए और इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिएगा।
एक से दो मिनट ही आपको ठंडा करना है, आपको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा ठंडा करोगे तो आपकी जो सोन रोल है ना वो बनकर तैयार नहीं होगी। अब चाशनी निकालने के बाद में बेसन डालिए और एक परात परात ले लीजिए या कोई सा भी बर्तन ले लीजिए, उसके ऊपर इसको इस तरह से लगातार मोड़ते जाइएगा। ध्यान रखिए कि ये ठंडा होने के बाद में बिल्कुल आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और ये अच्छे तरह से हमारा बनकर तैयार नहीं होगा। तो इसको लगातार गरम गरम को ही घुमाते रहना है और हमने जो बेसन और मैदा तैयार किया था वो इसको लगाते रहना है इसको चारों तरफ से। तो ये अच्छी तरह से लग जाना चाहिए और इसको लगातार ऐसे रोल करते जाना है, करते जाना है। जितना आप रोल कर सको, जितने आप तक हो सके जितना आप इसको रोल करते जाइएगा। और अच्छी तरह से बीच बीच में इसमें बेसन और जो मैदा का पेस्ट तैयार किया था उसको लगाते जाइएगा। आपको ध्यान रखना है इसको, इसको तोड़ना नहीं है, वैसे टूट जाएगा तो ऐसी भी कोई दिक्कत नहीं है कि टूटने के बाद में ये अच्छी तरह से बन के नहीं होगा, लेकिन जो टूटने के बाद में ये अच्छी तरह से खिंच नहीं पाएगा और कहीं से मोटा और कहीं से बारीक हो जाएगा। तो इसको तोड़ना नहीं और इस कुछ इस तरह से इसको लगातार घुमाते रहना है, घुमाते रहना है, फोल्ड करते रहना है। इसको बार बार में इसे फोल्ड कर, करते जाओ और बेसन अच्छी तरह से इसमें लगाते जाना है। ये देखिए आपके सामने बिल्कुल शानदार तरीके से मैं इसमें बेसन और वो लगा लगा रहा हूँ मैदा। तो हमारा जो सोन रोल है ना बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए आपके सामने बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होता जा रहा है। तो अब ये ज़्यादा ठंडा होने के बाद में है ना बिल्कुल खिंचेगा ही नहीं और ये अलग टाइप से बन जाएगा। तो इसके बाद में एक कटोरी लीजिए, उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स रख और सोन रोल को ऊपर से डाल दीजिएगा। डालने के बाद में अच्छी तरह से कटोरी या कोई भी आप छोटी वाली शेप ले सकते हो, कोई कोई सी भी हम हमारी सोन रोल बनकर एकदम से तैयार हो चुकी है। तो आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर से ज़रूर पहुंच सके। मैं आपके लिए ऐसी अजीब और शानदार रेसिपी लेकर आता हूं। तो आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइए और आप भी खाइए और बच्चों को भी ज़रूर से ज़रूर खिलाइएगा।